नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल DUBuddy पर। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Delhi university post graduate admissions यानी पीजी एडमिशंस के बारे में। मेनली हम दो चीजें डिस्कस करने वाले हैं। पहली उन लोगों के लिए जिन लोगों का ऑलरेडी एडमिशन हो चुका है, लिस्ट में नाम आ गया है, फी पे वगैरह कर दी है, उनकी जो डाउट मेरे पास आ रही है कि भैया classes कब से start होंगी, क्या टाइम टेबल रहने वाला है, ये सब कैसे पता चलेगा। दूसरी चीज जो हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में वो DU LLB से रिलेटेड कि यार अभी तक तो हमारी लिस्ट ही नहीं आई है, लिस्ट आने के बाद क्या प्रोसीजर रहेगा, कब तक लिस्ट आ सकती है, कब तक classes start हो सकती हैं, ये सब हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। वीडियो start करने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूं कि अगर आप दिल्ली यूनिवर्सिटी के नॉर्थ कैंपस में पीजी ढूंढ रहे हैं यानी पेइंग गेस्ट बेसिस पे आपको अकोमोडेशन चाहिए, तो जो नंबर आपको स्क्रीन पे दिख रहा है वहां पे आप हमें हेलो भेज सकते हैं। विदाउट ब्रोकरेज आपको पीजी ओनर से हम कनेक्ट करवा देंगे। हमारा जो भी आ, कुछ अमाउंट रहता है वो डायरेक्ट हम पीजी ओनर से लेते हैं, स्टूडेंट से हम कोई भी ब्रोकरेज चार्ज फी मतलब नहीं लेते हैं। अब बात करते हैं कि हमारा एडमिशन जो है वो ऑलरेडी हो गया है दिल्ली यूनिवर्सिटी में, लेकिन अभी तक हमें ये नहीं पता classes कब से start होंगी, टाइम टेबल क्या है। तो देखिए यार, कुछ कुछ डिपार्टमेंट्स ने तो ऑलरेडी मेल सेंड कर दिए हैं कि आप लोगों का ये टाइम टेबल है, इस दिन से आपका जो है ओरिएंटेशन प्रोग्राम start होने वाला है, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। तो I think almost सारे डिपार्टमेंट लगभग ये चीज मेल आपको सेंड करने वाले हैं। अगर फिर भी कोई डिपार्टमेंट आपको मेल सेंड नहीं करता है तो यार अगर आपको पता करना है कि कब से आपकी classes हैं या फिर आगे क्या प्रोसीजर रहने वाला है, तो आपको डिपार्टमेंट की वेबसाइट पे विजिट करना है, वहां पे आपको कोई ना कोई अपडेट मिल जाएगा आपकी classes से रिलेटेड। डिपार्टमेंट फॉर एग्जांपल आपका हिस्ट्री में एडमिशन हुआ है तो आप हिस्ट्री डिपार्टमेंट दिल्ली यूनिवर्सिटी, अगर आपका जियोग्राफी में हुआ है, इंग्लिश में हुआ है तो English department, mathematics faculty, mathematics department, ऐसे करके गूगल पे सर्च करोगे डिपार्टमेंट आ जाएगा। वहां पे आप देख लो, वेबसाइट पे कुछ नहीं आया है तो फोन नंबर्स आपको मिल जाएंगे आपके डिपार्टमेंट पे, वहां पे कॉल करके देख लो। और मेल में तो I think सारे डिपार्टमेंट सेंड करने वाली हैं, तो अपनी मेल भी एक बार आप चेक कर लेना, तो वहां से आपको पता चल जाएगा कब से आपकी classes start होने वाली हैं और क्या आप लोगों का टाइम टेबल रहने वाला है, ये सारी चीजें। अब दूसरी बात करते हैं DU LLB वालों की। तो देखिए यार, DU LLB के एडमिशन जो है वो हर बार लेट ही होते हैं। बाकी जो पोस्ट ग्रेजुएशन के एडमिशन हो जाते हैं उनकी classes start हो जाती हैं उसके बाद ही करते हैं, क्योंकि बच्चे जो हैं बहुत ज़्यादा हैं DU LLB के जो एंट्रेंस दे करके आते हैं। बाकी में तो 200-300 सीटें होती हैं, मान लो हिस्ट्री हो गया, मैथ्स हो गया, लेकिन जो DU LLB का एग्जाम होता है, लॉ की जो सीटें हैं वो अराउंड 2800 टू 2900 है, तो थोड़ा सा टाइम लग जाता है। तो लास्ट ईयर जब मैंने एडमिशन लिया था एलएलबी में, तब मेरी लिस्ट बाकी लोगों से I think 7 से 10 दिन के बाद आई थी।
तो अभी इन लोगों की लिस्ट तीस तारीख को आई है बाकी बच्चों की तो हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि छः से दस मतलब आज से लेकर के दस तारीख के बीच में आपकी जो लिस्ट है वो कभी भी आ सकती है। जैसे ही आपकी लिस्ट आएगी सेकंड जो आप लोगों को करना है, आपके पोर्टल में आपको लॉगिन करना है, जहाँ से आपने सब फॉर्म वगैरह फिल किया था du के लिए, वहाँ पे जाएँगे, आप अपना सेलेक्ट करेंगे मतलब एक्सेप्ट करेंगे सीट को। सीट एक्सेप्ट करने के बाद आप लोगों के डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई होंगे। अगर डॉक्यूमेंट्स में कुछ कमी होती है छोटी मोटी तो आपके पास मेल आएगा कि यार आप ये डॉक्यूमेंट दोबारा से हमें भेज दीजिए। तो आपको अकॉर्डिंगली वो उसके ऊपर एक्ट करना है, नहीं है डॉक्यूमेंट, मुझे दस दिन का टाइम दीजिए, पंद्रह दिन का टाइम दीजिए, वो भी आपको मिल जाएगा। लेकिन आपकी मेल आपको उस दौरान चेक करते रहना है। काफ़ी बच्चों के स्पैम में मेल चले जाती है तो फिर कॉलेज भी, कॉलेज की भी गलती नहीं रहती और आपकी तरफ़ से वो एक मिस्टेक हो जाती है। जैसे ही आप लोगों के डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई हो जाएँगे, उसके बाद आपको फ़ी पेमेंट का ऑप्शन आएगा। फ़ीस पे कर देंगे, फिर आपके जो है एडमिशन जो है वो यूनिवर्सिटी में पक्का हो जाएगा। उसके बाद जब आप ऑफलाइन आएँगे, तब आप लोगों को बता दिया जाएगा कि ये ये डॉक्यूमेंट्स आप अपने लेकर के आ जाइए ऑफलाइन में। और विंडो बोलते हैं, जहाँ पे मतलब सारा ऑफिशियल वर्क होता है तो विंडो पे आप आकर के एक बार वेरीफाई करवा लीजिए। जैसे ही आप वेरीफाई करवा लेंगे, वो तो बहुत लंबा टाइम चलता है, एक हफ़्ता, दो हफ़्ता ऐसे कुछ टाइम रहता है तो वो आराम से आपका हो जाएगा। ये प्रोसीजर आपका DULLB का रहने वाला है। सो फ्रेंड्स I think अब मैंने दो, दोनों चीज़ें क्लियर कर दी हैं कि classes कब से start होंगी, ये कैसे पता करना है। भले ही कोई भी हो, लो वाले हो बच्चे हो, बिना लो वाले हो, एमए कर रहे हो, एमएससी कर रहे हो, अपने कॉलेज की वेबसाइट या डिपार्टमेंट की वेबसाइट पे चेक कर लीजिए और अपनी मेल में चेक कर लीजिए, दोनों जगह में से एक ना एक जगह आपको ज़रूर मिल जाएगा। इसके बाद भी अगर आप लोगों की कुछ डाउट्स हैं तो आप कमेंट्स में पुट कर सकते हैं। I will try to solve each and every query. धन्यवाद।